Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं हम लोग बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर के जितने स्टूडेंट हैं तो बिजनेस कम्युनिकेशन की बात करेंगे। और कम्युनिकेशन को बोला जाता है संप्रेषण, कम्युनिकेशन को संप्रेषण बोला जाता है और व्यवसाय संप्रेषण बोल सकते हैं इसको, हिंदी का जो पेपर हो जाएगा। इसमें आपके एमसीक्यू क्वेश्चन जो बनने वाले हैं, बहुविकल्पी क्वेश्चन 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करने वाला हूँ। ये आपको जो पेपर होने वाला है, बहुत छात्रों के एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, तो उनको छात्रों से बात करने वाला हूँ कि यहाँ से जो क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। मैं आपसे वादा कर सकता हूँ आप हमारे नोट्स को भी डाउनलोड कर पाएंगे। इस नोट्स को आप देख रहे हैं, इसको भी नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है, आप डाउनलोड कर लीजिए। एमसीक्यू क्वेश्चन है, जिसके एमसीक्यू क्वेश्चन आ रहा है वो एमसीक्यू क्वेश्चन कर ले, जिसका रिटन एग्जाम आ रहा है, रिटन मतलब लिखित परीक्षा आ रही है, तो वो भी कर सकता है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों के दे रखे हैं। आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। Telegram channel पर सारे लिंक हम पर प्रोवाइड करा रहे हैं, सारे लिंक आपको दे रहे हैं ताकि आप वहां से सिंपल तरीके से देखकर अच्छी तरीके से लिंक पर टच करके आप सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। कहीं भी आपको जाने की समस्या नहीं, कहीं देखने की समस्या नहीं कि आप कहाँ देखो, कैसे करो, क्या करने वाले हो, तो ये सब का जिम्मेदारी हम पे छोड़ दीजिए, हम करेंगे। तो बेटा यहाँ क्या करना है, ध्यान से देखेंगे। हाँ, पहला क्वेश्चन आपके सामने है और इन क्वेश्चनों के आंसर देने की कोशिश करेंगे। मैं एक वीडियो में सारा निपटा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, आपको सारा निपटा दूंगा यार, कुछ ना है। चलो यहाँ देखिए, जितना चलते हैं उसको देखते हैं। यहाँ बोला गया है संप्रेषण शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के कम्युनि, यहाँ बोला गया है कम्युनिकेटर शब्द से हुई है। बताइए, जो कम्युनिकेटर जो शब्द हुआ है वो कौन से शब्द से हुई है? संप्रेषण की उत्पत्ति, जिसे कहते हैं कम्युनिकेशन की उत्पत्ति कहां से, कौन सी भाषा से हुई है? तो आपको सभी का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर लेक होगा लैटिन भाषा से हुई है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल आएगा, लैटिन भाषा से, ठीक है। तो लैटिन भाषा की उत्पत्ति से हुई है संप्रेषण की उत्पत्ति, जिसे कम्युनिकेशन बोला जाता है। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन यहां बोला गया है संप्रेषण एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को किसी सूचना या विश्वास का हस्तांतरण है, यह परिभाषा किसने दी थी? बताइए, सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे इसकी परिभाषा किसने दी थी। तो डैलस ब्रिज ने दी थी। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे, जिसने सी को बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है संप्रेषण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को सूचना या फिर समझ हस्तांतरित करने की प्रक्रिया है, यह परिभाषा किसकी है? बताइए, ये परिभाषा किसकी है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो कहेंगे कीथ डेविस की है, ऑप्शन नंबर जिसने भी डी को लॉक किया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया संप्रेषण दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य तथ्यों, विचारों और संपत्तियों अथवा भावनाओं का विनिमय है, ये किसने कहा था? ये किसने कहा था? सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, बताइए। यहां ये कहा था न्यूमैन और समर ने, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है एक व्यवसाय ठीक है, यहाँ देखिए जस्ट मोमेंट रुकेंगे, देखिए इसको ध्यान से देखेंगे। देखिए पांचवा क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है एक व्यवसाय के लिए संदेश वाहक का उतना ही महत्व है जितना कि एक व्यक्ति के लिए रक्त संचार का। ठीक है, तो ये कथन किसका है? अब ये कथन के बारे में डिस्कस करना है, ये कथन किसका है? देखिए ध्यान से एक बार इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। अथवा में एक दूसरा तरीके का क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है, आप दूसरे तरीके का क्वेश्चन देख सकते हैं कि संप्रेषण व्यवसाय के लिए उसी तरह आवश्यक है जिस प्रकार मनुष्य के लिए जीवन रक्त के रक्त का प्रवाह आवश्यक होता है। इस तरीके से भी आपसे परिभाषा पूछ लेता है। परिभाषा दोनों ये एक ही व्यक्ति द्वारा दी गई थी, उसका नाम आपको बताना है क्या रहने वाला है। फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहेगा। ठीक डेविस के द्वारा दी गई थी। ऑप्शन नंबर जिसने भी सी को लॉक किया है परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और हमारे नोट्स को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, नोट्स का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर लीजिए। हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप वहाँ भी मैसेज करिए, वहाँ भी हम आपको रिप्लाई करेंगे और वहाँ पर आपको लिंक दे सकते हैं जो आप मांगेंगे। चलो इस क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ बोला गया है प्रबंधकीय कार्यों की सफलता प्रभावी संप्रेषण पर निर्भर करती है। ये कथन किसका है आपको कॉमेंट सेक्शन में बताना है, बताइए ये कथन किसका है, सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। थियो बिल्कुल ठीक है बेटा, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी को लॉक किया है, थियो हैम जो हैमन का है, थियो हैमन बोल सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है संप्रेषण क्या है बेटा, संप्रेषण है क्या बताइए, संप्रेषण क्या है? तो आप कहोगे उपरोक्त सभी एक संप्रेषण है। देखिए उपरोक्त सभी क्या है, एक संप्रेषण है। यहां देखो क्या है, ये सतत प्रक्रिया भी एक, एक संप्रेषण कहलाती है, और ये कह सकता है यहां बोला गया है देखिए ये एक प्रति जो प्रबंधकीय प्रक्रिया होती है वो भी एक संप्रेषण कहलाती है, साथ ही साथ द्विमार्गीय प्रक्रिया भी संप्रेषण कहलाती है, जिसे कम्युनिकेशन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया संप्रेषण है, देखिए यहाँ भी पूछा गया संप्रेषण क्या है, तो कला विज्ञान, कला और विज्ञान दोनों एक संप्रेषण होते हैं, आपको सभी को पता होगा। जिसने भी ऑप्शन नंबर किया है देखो कला और विज्ञान दोनों ऑप्शन नंबर सी को लॉक किया है, परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार देख लेंगे सभी लोग, देखिए ध्यान से। नवा क्वेश्चन है संप्रेषण का आवश्यक तत्व कौन से होते हैं, तो ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछता है कि संप्रेषण के आवश्यक तत्व जो है वो कौन कौन से हैं, बताइए। तो आपका सभी का आंसर आना चाहिए उपरोक्त सभी है। देखो संदेश प्राप्त करना भी एक संप्रेषण का कार्य होता है, मतलब आवश्यक तत्व होता है, और संदेश वक्ता अथवा लेखक भी एक संप्रेषण का तत्व होता है, इस प्रकार से कह सकते हैं एलिमेंट होता है। और साथ ही संदेश प्राप्त करता भी या कविता की जो प्रतिपुष्टि करता है वो भी क्या होता है, एक संप्रेषण का एक तत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां क्वेश्चन है, किस संस्कृति में हाथ मिलाना एक लंबी प्रक्रिया है, मतलब कह रहा है ऐसी कौन सी संस्कृति है जिसमें हाथ हाथ मिलाना एक लंबी प्रक्रिया है, बताइए। देखो हाथ मिलाना एक लंबी प्रक्रिया है वो कैसा है, तो आप सभी को पता होगा वो होता है Spain. Spain option number D को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया संप्रेषण के मध्य, आप याद रखना ये ये समझ लेना, मैं आपको दो तीन बुकों से इंपोर्टेंट जो क्वेश्चन है मैं अपनी तरफ से भी उसमें ऐड कर रहा हूँ, दो बुक का यूज कर रहा हूँ और, और तीसरा अपनी तरफ से कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो उनको ऐड करके मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। ध्यान रखना हमारे नोट्स को आप जरूर डाउनलोड कर लेना पेपर देने से पहले, याद रखना यदि आपको एट्टी फाइव परसेंट प्लस चाहिए, मतलब कि आप टॉप करने वाले हो इस बार, समझ रहे हो, तो आप फटाफट हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लो। यहां देखो बोला है संप्रेषण के संबंध में गलत है, बताइए संप्रेषण के संबंध में क्या गलत है।
कि संप्रेषण ये गलत है कि ये एक, एक मार्गी प्रक्रिया है, ये गलत बात है, एक मार्गी प्रक्रिया नहीं है, ये दो मार्गी प्रक्रिया होती है, यही गलत है, ठीक है। बाकी सबसे संबंध प्रक्रिया है, प्रबंध प्रक्रिया, ये सब होती है। तो यहाँ देखिए अब बात करने वाले हैं दूसरा पॉइंट जो देखा है संप्रेषण प्रक्रिया के ऊपर जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन क्वेश्चनों को देखते हैं हम लोग। तो संप्रेषण प्रक्रिया जो प्रक्रिया के अंदर कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहला क्वेश्चन बोला गया है, देखो बोला गया है संप्रेषण में न्यूनतम पक्षकार होते हैं, तो न्यूनतम पक्षकार कितने होते हैं आपको बताना है, बताइए। तो बिल्कुल ठीक है बेटा, दो सम, दो पक्षकार होते हैं, एक तो एक खुद व्यक्ति होता है, एक दूसरा इसको सलाह देने वाला होता है, दो व्यक्ति होते हैं। यहां बोला गया संप्रेषण प्रक्रिया के तत्व होते हैं, कितने तत्व होते हैं बेटा? संप्रेषण प्रक्रिया के सात तत्व होते हैं, इस बात को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है? तो कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है बताइए। तो आप कहोगे जो मापन होता है ये संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए ये चौथा क्वेश्चन है आपका सामने आ चुका है, ध्यान से देखेंगे। चौथा क्वेश्चन बोल रहा है बेटा, संदेश प्राप्तकर्ता द्वारा संदेश के संबंध में दी गई जो अभिव्यक्ति को कहते हैं, दी गई जो अभिव्यक्ति को क्या बोलते हैं हमसे पूछा गया। इस क्वेश्चन को एक बार देखेंगे और ध्यान से सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे ताकि जो भी नोटिफिकेशन मिले वो सबसे पहले आपको मिलना चाहिए, ठीक है। और Paper Hacker के साथ में आप ये बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर वालों का है, फर्स्ट ईयर का आप देख रहे हैं, और आप इस क्वेश्चन को देखेंगे सभी लोग। हाँ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? बिल्कुल ठीक है, जिसने भी प्रतिपुष्टि की है बिल्कुल राइट होगा, प्रतिपुष्टि व्यक्ति कहेंगे उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है प्रतिपुष्टि की जाती है, प्रतिपुष्टि किससे की जाती है बताइए। प्रतिपुष्टि किससे की जाती है? तो संदेश प्राप्तकर्ता वाले से की जाती है, तो संदेश प्राप्तकर्ता द्वारा प्रतिपुष्टि की जाती है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संप्रेषण की प्रतिपुष्टि हो जा हो सकती है तो किसके द्वारा हो सकती है? जो संप्रेषण होता है, कम्युनिकेशन होता है, उसकी प्रति जो पुष्टि होती है वो हो सकती है किसके द्वारा बताइए। उपरोक्त सभी के द्वारा हो सकती है, शाब्दिक और कह सकते हैं शब्द बोलकर भी हो सकती है, अशाब्दिक भी हो सकती है, लिखित, मौखिक और सांकेतिक भी हो सकती है, ठीक है, किसी तरीके से पुष्टि कर सकते हैं। यहाँ देखिए हमारा तीसरा पॉइंट्स में यहाँ क्वेश्चन जो बनते हैं वो बनते हैं संप्रेषण के आधारभूत स्वरूप और उनके आकार के मतलब प्रकार के आधार पर। जैसे कि संप्रेषण आधारभूत स्वरूप है और उनके प्रकार क्या है उसके आधार पर क्वेश्चन बनते हैं। तो जैसे कि यहाँ देखो पहला क्वेश्चन में देखा है व्यावसायिक संप्रेषण को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाएगा। तो देखो याद रखना जो व्यावसायिक संप्रेषण होता है उसे कितने भागों में हम वर्गीकृत कर सकते हैं, बांट सकते हैं, तो आप याद रखना तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संदेश वाहक कितने प्रकार का होता है और व्यावसायिक संप्रेषण के कितने रूप हैं, आपको बताना है संदेश वाहक कितने प्रकार का होता है और व्यावसायिक संप्रेषण कितने रूप हैं, बताइए। तो बेटा दो रूप होते हैं, ऑप्शन नंबर ए को लॉक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहां बोला गया है आंतरिक संप्रेषण का उद्देश्य होता है, आंतरिक संप्रेषण का उद्देश्य क्या होता है? तो आंतरिक संप्रेषण का जो उद्देश्य होता है वो होता है उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी आंतरिक संप्रेषण का उद्देश्य होता है। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो बाह्य संप्रेषण का उद्देश्य क्या होता है, बाह्य संप्रेषण का बात करने वाले हैं, बाह्य संप्रेषण का उद्देश्य क्या होता है, एक बार इस बार क्वेश्चन का आंसर सभी लोग दे दीजिए, एक बार सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए क्या रहने वाला है। जस्ट मोमेंट रुकेंगे बस।
देखिए यहाँ बोला गया है, इस क्वेश्चन को देखिए, बाह्य संप्रेषण का उद्देश्य क्या होता है, तो आप सभी कहेंगे ये हो जाएगा उपरोक्त सभी बेटा, इसका, इसका क्वेश्चन का आंसर भी आपका उपरोक्त सभी होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी की बात करेंगे, देखो डी is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को एक बार देखेंगे क्या रहने वाला है। इसको देखिए, यहाँ कह रहा है कि संप्रेषण का स्वरूप हो सकता है, तो संप्रेषण का स्वरूप कौन सा हो सकता है आपको बताना है। बिल्कुल ठीक है, जिसने भी पांच का ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, उपरोक्त सभी हो जाएगा, लिखित और मौखिक भी हो सकता है सब रूप, और एक कह सकते हैं एक मार्गी, द्विमार्गी और त्रिस्तरीय भी हो सकता है, और अधोमुखी और ऊर्ध्वमुखी भी हो सकता है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला लिखित संदेश वाहक का माध्यम होता है, बताइए कौन सा माध्यम होता है संदेश वाहक का? लिखित संदेश वाहक का जो होता है वो होता है ईमेल का माध्यम। ऑप्शन नंबर क्या होता है बेटा, ईमेल के माध्यम से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है लिखित संदेश वाहक का माध्यम होता है, बताइए माध्यम कौन सा होता है? लिखित संदेश वाहक का माध्यम होता है, बिल्कुल ठीक है। लिखित वाले की बात करें तो यहाँ सातवें का क्वेश्चन हो जाएगा बेटा, ये भी लिखित वाला भी ईमेल होता है, ठीक है, लिखित संदेश वाहक और देखो लिखित ये दोनों एक बार रिपीट हुए हैं पेपर, आप देख लीजिए दोनों क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिखित संप्रेषण का माध्यम होता है, लिखित संप्रेषण का माध्यम होता है, बताइए। हाँ, इनमें बताना लिखित संप्रेषण में, बिल्कुल ठीक है, इसमें आपको उपरोक्त सभी हो जाएगा, ज्ञापन भी होता है, पत्री पत्र भी होता है, प्रतिवेदन भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निम्नलिखित में से लिखित संप्रेषण का माध्यम या माध्यम नहीं है। देखो लिखित संप्रेषण का कौन सा माध्यम नहीं है हमसे पूछा गया, ईमेल तो होता है लिखित संप्रेषण का होता है, तो कौन सा नहीं होता है? देखो ईमेल तो होता है, चार्ट भी होता है, लेकिन घोषणा करना ये लिखित संप्रेषण नहीं होगी, ये तो बोलने की बात हो गई, ठीक है। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो ध्यान से देखेंगे, यहाँ बोला गया है मौखिक संप्रेषण का माध्यम है। मौखिक का मतलब क्या है? बोलना कहलाता है। आप बोलेंगे तो कौन कौन से बोलेंगे? भाषा भाषण से भी बोलेंगे, सामूहिक संदर्भ और आमने सामने वार्तालाप करेंगे। तो ऑप्शन नंबर यहाँ डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मौखिक संदेश वाहक का माध्यम है, बताइए मौखिक संदेश वाहक का माध्यम कौन सा है? मौखिक का मतलब क्या होता है? मौखिक का मतलब होता है बेटा देखो बोलकर, जैसे समूह कर कर, टेलीफोन पर या फिर कह सकते हैं सेमिनार पर, ये सब क्या होता है? मौखिक संदेश वाहक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन को देखिए, बारहवां क्वेश्चन, यहाँ बोला गया है मौखिक संप्रेषण का गुण है, कौन सा गुण है? तो कहोगे उपरोक्त सभी होता है, प्रभाव गुण, प्रभावपूर्ण गुण भी होता है, शीघ्र संप्रेषण भी होता है और अविलंब प्रतिपुष्ट भी होती है। ऑप्शन नंबर हम यहाँ डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखिए निम्न में से कौन सा मौखिक संप्रेषण का प्रारूप नहीं है, बताइए कौन सा मौखिक संप्रेषण का प्रारूप नहीं है हमसे पूछा गया। तेरहवें क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? तो बेटा ईमेल नहीं है ये मौखिक का, क्योंकि ये लिखित का है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है मौखिक संप्रेषण में शामिल नहीं किया जाता, मौखिक संप्रेषण में क्या शामिल नहीं किया जाता? तो मौखिक संप्रेषण में ऊपर क्या होगा बेटा, चौदहवें क्वेश्चन का जो रहने वाला है वो ईमेल को, ईमेल को शामिल नहीं किया जाता, ईमेल को शामिल नहीं किया जाता है मौखिक में, मौखिक संप्रेषण में शामिल नहीं किया जा सकता। देखो दोबारा से रिपीट हुआ है तो आप कहोगे ये देखो जो पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर है ना उपरोक्त सभी को, देखो इंटरनेट को भी शामिल नहीं किया जाता, ईमेल को और फैक्स को भी, तो ये उपरोक्त सभी हो जाएंगे, ठीक है।
मौखिक वाले में होता है, मौखिक मतलब होता है लेकिन बोलने वाली बात कर रहे हैं। सोलहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मौखिक संप्रेषण का माध्यम नहीं है? मौखिक संप्रेषण का कौन सा माध्यम नहीं है मुझे बताइए, बताइए। तो आप कहोगे प्रश्नावली जो है वो मौखिक संप्रेषण का कोई भी माध्यम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, फ्रांसिस जे वर्जिन ने प्रभावी मौखिक संप्रेषण को कितने तत्व बताए? तो आप कहोगे उन्होंने सेवन तत्व बताए थे बेटा, सेवन तत्व बताए थे, ऑप्शन नंबर सेवन सी तत्व बताए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ आपसे पूछा गया है प्रभावशाली संप्रेषण सिद्धांत के बारे में कुछ क्वेश्चन बनते हैं, यहां से हम लोग देखते हैं क्या रहने वाला है, ध्यान से देखेंगे और वीडियो को एक बार सभी लोग लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, ये हमारा पार्ट वन रहेगा, पार्ट टू भी हम डालेंगे जो और बुक के वाले क्वेश्चन होंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है, जो हम पढ़ाएं बस उतना पढ़ लो, वही पेपर में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रभावी संप्रेषण होता है, प्रभावी संप्रेषण क्या होता है? देखो प्रभावी संप्रेषण बताओ, आप कहोगे उपरोक्त सभी प्रभावी संप्रेषण होता है, एक हो गया पूर्ण तो कहते हैं स्पष्ट और संक्षिप्त, ये पूर्ण सभी हो जाएंगे उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा प्रभावी संप्रेषण का सिद्धांत है, बताइए। प्रभावी संप्रेषण का सिद्धांत उपरोक्त सभी हो जाएंगे, संक्षिप्तता भी होती है, स्पष्टता और शिष्टता भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निम्न में प्रभावशाली संप्रेषण का सिद्धांत है, निम्न में प्रभावशाली संप्रेषण का सिद्धांत है, बताइए। तो आप कहोगे उपरोक्त सभी होता है, उद्देश्य पार्क, ठीक है, और छंतिकता और साथ ही साथ द्विमार्गी प्रक्रिया भी, उपरोक्त सभी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कौन सा प्रभावशाली संचार का सिद्धांत नहीं है? तो कौन सा प्रभावशाली संचार का सिद्धांत नहीं है? तो आप सभी का आएगा परम सदविश्वास का सिद्धांत एक प्रभावशाली संचार का सिद्धांत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो यहां बोला गया संचार में एस, चार एस होते हैं, मतलब जो संप्रेषण होता है, संप्रेषण में चार एस का मतलब क्या होता है? संप्रेषण में जो चार होते हैं उसका मतलब क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे यहां लोग, ठीक है, हाँ, बाकी कोई जरूरत नहीं है, आप देख लीजिए एक बार, सेंसिटिव वगैरह होती है उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ कह रहा है संप्रेषण में चार एस सम्मिलित नहीं है, तो आप कहोगे कौन सा नहीं, वो है संदर्भ। संदर्भ नहीं होता है, शक्ति होता है, सरलता होती है, संक्षिप्तता भी होती है, ठीक है, हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखिए यहाँ बात करने वाले हैं संप्रेषण, तो संप्रेषण की बाधाएं, वो उतना क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, इसको देखिए संप्रेषण में बाधाएं कौन कौन सी आती हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ देख लीजिए संप्रेषण से रिलेटेड क्वेश्चन, यहाँ देखो बोला गया है संचार अवरोध किससे संबंधित हो सकता है, तो संचार अवरोध किससे संबंधित हो सकता है, तो आपको उपरोक्त सभी से हो सकता है, भाषा और संबंधी से, भौतिकी से, भावनाओं से संबंधित, इनसे हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संप्रेषण में शाब्दिक बाधाएं संबंधित होती हैं, तो संप्रेषण में जो शाब्दिक बाधाएं संप्रेषण होती हैं वो कौन सी होती हैं, तो आप सभी कहेंगे शब्दों के साथ जुड़े अर्थ के आधार पर, शब्दों के साथ जुड़े अर्थ के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है त्रुटिपूर्ण अनु अनुवाद संबंधित होता है, त्रुटिपूर्ण जो अनुवाद संबंधित होता है वो किससे होता है, तो आप कहोगे शब्दार्थ अवरोध से होता है, ठीक है, शब्दार्थ अवरोध से होता है, ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संप्रेषण के प्रति अनिच्छा एक प्रकार है, अनिच्छा एक प्रकार कैसा है आपको बताना है, अनिच्छा।
हाँ, तो अनिच्छा कैसा प्रकार है? आपको के व्यक्तिगत बाधाओं का एक प्रकार है जिसको हम बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, प्रति प्रतिष्ठात्मक संबंध किससे है? बताइए। संबंध संबंधित होता है तो आप कहोगे वो होता है संगठनात्मक अवरोध से। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखो यहाँ से कुछ बनते हैं कि संप्रेषण के आशाब्दिक पहलू कौन कौन से हैं, उस पहलू से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, तो उन पहलुओं को हम थोड़ा पढ़ लेते हैं। यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन बोला गया है, संप्रेषण वे सभी माध्यम आशाब्दिक संप्रेषण में शामिल होते हैं जो ना तो लिखित और ना ही मौखिक शब्दों में व्यक्त होते हैं, ठीक है, या व्यक्त हैं। तो ये परिभाषा किसने दी थी? आपको सभी को बताना है ये परिभाषा किसने दी थी, बताओ। मेंड एंड जॉन, सॉरी रेमंड और जॉन ने दी थी। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे, रेमंड और जॉन ने दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा भाषेतर संचार है? बताइए। जो भाषेतर संचार होता है वो कौन सा संचार होता है? तो आप सभी कहेंगे वो शारीरिक भाषा का संचार कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, आशाब्दिक संप्रेषण का प्रकार है। तो आशाब्दिक जो संप्रेषण का प्रकार होता है वो कैसा होता है बताइए? वो होता है उपरोक्त सभी, ठीक है, जिसे कहते हैं भाषा प्रतिरूप भी होता है और शारीरिक भाषा भी होता है, संकेत भाषा भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, आशाब्दिक संप्रेषण का रूप है। आशाब्दिक संप्रेषण का रूप कौन सा है? तो आप कहोगे उपरोक्त आशाब्दिक संप्रेषण का रूप होता है, वो होता है शारीरिक, संकेतिक और भाषा प्रतिरूप। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, आशाब्दिक संप्रेषण के अंतर्गत आता है। आशाब्दिक जो संप्रेषण के अंतर्गत आता है वो क्या आता है बताइए? तो आप कहोगे उपरोक्त सभी आता है, तो संकेत भी आते हैं, चिन्ह भी आते हैं और उचित चिन्ह भी आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो ध्वनि संकेत भाषा को कहते हैं। ध्वनि संकेत भाषा को क्या कहते हैं? ध्वनि संकेत भाषा को कहते हैं, तो वो कहते हैं बेटा ध्वनि जो संकेत भाषा होती है उसे कहते हैं श्रव्य संकेत भाषा बोला जाता है। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। बेटा नोट्स को आप डाउनलोड कर लेंगे, चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे, दोस्तों को शेयर करेंगे। एक हमारा फेसबुक पेज है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए, वहां को आपको नोट्स के सारे लिंक मिल जाएंगे, ठीक है। चलो यहां बोला गया दृश्य संकेत भाषा में निम्नलिखित है। दृश्य संकेत भाषा में निम्नलिखित क्या होता है बताइए? तो आप कहोगे उपरोक्त सभी। एक होता है पोस्टर भी होता है, रेखा चित्र भी होता है और कार्टून भी बने होते हैं उस पर। आठवें क्वेश्चन को देखिए, यहाँ कह रहा है निम्न से कौन सा दैनिक भाषा का रूप नहीं है बताइए? कौन सा दैनिक भाषा का रूप नहीं है? तो आप कहोगे मौखिक जो वार्ता वार्तालाप होती है वो एक दैनिक भाषा का रूप नहीं होता है, ठीक है। चलो नौ नमा क्वेश्चन बोला गया है, इस क्वेश्चन को एक बार पढ़ लो ध्यान से। यहां कहा जा रहा है कि पार्श्व भाषा का भाग है। पार्श्व भाषा कौन सी होती है बेटा? उपरोक्त सभी पार्श्व भाषा का आवाज, जैसे आवाज उच्चा उच्चा कह सकते हैं, उच्चा वजन होता है वचन, ठीक है, उच्च वचन, उच्चा वचन बोलते हैं इसको। और आवाज या शब्द जो दाब होती है वो पार्श्व भाषा कहलाती है। लाल रंग दर्शाता है, लाल रंग किसको दर्शाता है बताइए?
आप कहोगे लाल रंग जो दर्शाता है वो उत्तेजना को दर्शाता है। ऑप्शन नंबर की जिसने भी दिया है ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है कौन सा शारीरिक भाषा का स्वरूप है, कौन सा शारीरिक भाषा का स्वरूप है आपको ये बताना है। तो जिसने भी दिया है चिंपू, चिंपू क्या है बेटा, ये शारीरिक भाषा का स्वरूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कौन सा समीपी भाषा का प्रारूप है, बताइए। प्रारूप पूछा गया है यहाँ, समीपी भाषा का प्रारूप कौन सा है? जिसने भी दिया है परिवेश, बिल्कुल राइट होगा परिवेश, ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, देखो इस तरीके का आपको एक चिन्ह देखने को मिल रहा है, ये देखिए ध्यान से, ये संकेत किसका होता है बताइए, ये किसका संकेत होता है? ये होता है टेलीविजन बूथ का। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए को लॉक किया है परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया चेहरा आईना, जो चेहरा आईना है वो कैसा होता है? हृदय का होता है, मन उसका होता है, मस्तिष्क का होता है, आंखों का के न, कह सकते हैं, या फिर जिगर का, बताइए। तो बेटा जो चेहरा कह सकते हैं, चेहरा जो आईना होता है वो मस्तिष्क का होता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए बिल्कुल राइट होने वाला है। यहां बोला गया है दृश्य संकेत भाषा में सम्मिलित नहीं है, दृश्य संकेत भाषा में सम्मिलित नहीं है, क्या नहीं होता है? तो आपको कह सकते हैं विद्युत जो घंटी होती है वो दृश्य संकेत भाषा में सम्मिलित नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया संकेत भाषा होती है, संकेत भाषा कैसी होती है? तो आप सभी कहेंगे आशाब्दिक होती है। संकेतिक भाषा कैसी होती है? आशाब्दिक, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। चलो अब सातवें पॉइंट में आ जाइए। सातवां पॉइंट हमसे बोल रहा है कि प्रभावी सर्व जो श्रवणता होती है वो क्या होती है, बताइए। अब देखो यहां से क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम में। यहां बोला गया है श्रवण प्रक्रिया में कितनी क्रियाएं सम्मिलित होती हैं, तो श्रवण प्रक्रिया में कितनी प्रक्रियाएं सम्मिलित होती हैं आपसे पूछा गया है, बताइए। ध्यान से देखेंगे कितनी प्रक्रिया होती है, तो आपको चार प्रक्रियाएं सम्मिलित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रभावी, प्रभावी श्रवणता का आवश्यक तत्व कौन सा होता है? प्रभावी श्रवणता का जो आवश्यक तत्व होता है वो उपरोक्त सभी होते हैं। केंद्र करने की क्षमता और अनुकूल दृष्टिकोण और शारीरिक मुद्रा भी होती है। यहां बोला गया है जो फिडलर मॉडल था, ठीक है, फिडलर मॉडल वो सम्मिलित किससे था आपको बताना है। जो फिडलर मॉडल था वो किससे संबंधित था? तो आप सभी कहेंगे श्रवणता से संबंधित था। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को बोला गया है प्रभावशाली श्रवण ये वह है जिसमें संदेश क्या होता है, तो आप कहेंगे उपरोक्त सभी संदेश होते हैं, उचित प्रकार में उचित प्रकार से समझा गया हो और उचित प्रकार से प्राप्त किया गया हो और उचित प्रक्रिया दी गई हो, वो एक प्रभावशाली श्रवण होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रभावशाली श्रवणता की बाधा क्या होती है, कौन कौन सी बाधाएं आ जाती हैं, तो आपको उपरोक्त संदेश की जो क्लिष्टता होती है और श्रवणता की कठिनाई और कह सकते हैं घमंडी स्वभाव जो होता है वो प्रभावी श्रवणता में बाधा डालता है। नेक्स्ट आठवां यहाँ पॉइंट में देखेंगे, आठवां पॉइंट से क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि जो साक्षात्कार जो कौशल होता है उससे रिलेटेड बनते हैं। तो बोले यहाँ बोला गया है साक्षात्मक, कह सकते हैं साक्षात्कार जो प्रक्रिया के चरण कितने होते हैं, तो साक्षात्कार क्रिया के जो चरण होते हैं प्रक्रिया के वो तीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है उद्देश्य के आधार पर साक्षात्कार को कितने भागों में बांटा गया है, साक्षात्कार को कितने भागों में बांटा गया है बताइए। तो आप सभी कहेंगे ये तीन भागों में डिवाइड किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखिए यहाँ बोला गया है कार्य के आधार पर साक्षात्कार का वर्गीकरण कितने भागों में किया गया है या किया जाता है? तो आप सभी कहेंगे बेटा जो किया जाता है वो तीन भागों में वर्गीकृत किया जाता है या बांटा जाता है, बात वही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से साक्षात्कार का रूप है, तो आप कहोगे उपरोक्त सभी एक साक्षात्कार का रूप होता है, एक कह सकते हैं निर्णयन करना, गहन करना और प्राथमिक साक्षात्कार, ये तीनों क्या होते हैं, उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है साक्षात्कार का उद्देश्य है, बताइए साक्षात्कार का उद्देश्य क्या होता है? तो साक्षात्कार का जो उद्देश्य होता है उपरोक्त सभी होते हैं, व्यवहार का अध्ययन करना और बुद्धि लब्धि ज्ञान, बुद्धि लब्धि ज्ञान ज्ञात करना और संप्रेषण करना, ये सभी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है साक्षात्कार प्रणाली का प्रयोग किस प्रकार के साक्षात्कारदाताओं के लिए किया जा सकता है? तो आप कहेंगे ऑप्शन नंबर जो छह का रहने वाला है उपरोक्त सभी के लिए, शिक्षक के लिए, टीचर के लिए, अशिक्षक के लिए और अर्ध शिक्षक के लिए भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है रोजगार हेतु आवेदकों का मूल्यांकन करने के लिए नियुक्ता आयोजित करता है, तो नियुक्ता किसको आयोजित करता है? तो आप सभी कहेंगे साक्षात्कार को नियुक्त करता है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया आत्मसार एक प्रदेश पत्र है, सॉरी आवेदन आवेदन पत्र है। यहाँ बोला गया जो आत्मसार है जिसे रिज्यूम बोलते हैं, रिज्यूम बोलते हैं आत्मसार को, एक कैसा है, एक आवेदन पत्र है। ये किसका होता है? तो आप कहोगे जॉब, जब जॉब लगती है जॉब पैकेज का होता है, ठीक है। रिज्यूम जो बनवाते हैं हम लोग, उसमें हमारे डॉक्यूमेंट्स के बारे में, हमारा कब क्या किया, बीएससी कब की, बीकॉम कब किया, हाई स्कूल कब किया, अव्वल दूसरा कब किया, वो सबको लिखा होता है, समझ रहे हो। तुम्हारा जन्म तिथि, माता पिता का नाम, तुम क्या कहते हो, कहाँ रहते हो, क्यों करते हो, किस बना, वो सब कुछ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया फैक्स का आविष्कार हुआ। अब देखिए फैक्स का आविष्कार हुआ था, आपको बता तो बेटा इटली में हुआ था फैक्स का अधिकार, हमने फैक्स मतलब फैक्स का आविष्कार जो हुआ था इटली में हुआ था। फैक्स का आविष्कार कब हुआ? तो आप कहेंगे जो हुआ था वो 1842 में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है भारत में पेजर का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ। पेजर का प्रयोग सबसे पहले भारत में कब कब हुआ था? तो आप कहोगे अठारह उन्नीस सौ बयासी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निम्न से कौन सा आधुनिक संप्रेषण का साधन है? तो आधुनिक संप्रेषण का जो साधन है वो इंटरनेट है बेटा, इंटरनेट। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है इंटरनेट का आविष्कार हुआ था, तो आप कहेंगे 1986 में आविष्कार हुआ था इंटरनेट का, ठीक है, इंटरनेट का याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यह निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट का प्रमुख भाग है? तो आप कहोगे कौन सा, तो आप सभी कहेंगे कि इसका है क्या हो जाएगा, मॉडम। जो मॉडम होते हैं ना, मॉडम कहते हैं, मॉडेम, वो होता है एक इंटरनेट का प्रमुख भाग। डब्ल्यू डब्ल्यू का पूर्ण रूप क्या होता है? डब्ल्यू डब्ल्यू की फुल फॉर्म हमसे पूछा है, वर्ल्ड वाइड वेब्स बोलते हैं, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है L A L A N का आशय होता है, एल ए एन का मतलब फुल फॉर्म क्या होती है बताओ? लोकल एरिया नेटवर्क बोलते हैं इसको, local area network. Option number A को लॉक करेंगे। एल ए एन की फुल फॉर्म होती है local area network. W A N की फुल फॉर्म क्या होती है बेटा? डब्ल्यू ए एन की बताओ, डब्ल्यू ए एन की फुल फॉर्म क्या होती है?
डब्ल्यू एन की फुल फॉर्म होती है, जिसने भी बोला है world area network, option number A को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला क्या है, देखो कह रहा है दूरस्थ स्थानों को कम से कम समय में लिखित संदेश भेजने की प्रणाली है, तो वो होती है ईमेल, ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। यहां कह रहा है एसओएस का अर्थ क्या होता है, मतलब एसओएस की फुल फॉर्म क्या होती है, शॉर्ट मैसेज सर्विस होती है बेटा, शॉर्ट मैसेज सर्विस एसओएस बोलते हैं, मतलब शॉर्ट में जो लिखा जाता है वो बोला जाता है शॉर्ट मैसेज सर्विस, ठीक है, एसओएस बोलते हैं। चलो यहां देखो दसवां क्वेश्चन, यहां दसवें पॉइंट पे बोला गया है मौखिक प्रतुष्टिकरण क्या होता है। प्रतुष्टिकरण की बात करने वाले हैं तो देखो मौखिक प्रतुष्टिकरण का प्रारूप है, होते हैं, तो प्रारूप जो होते हैं वो होते हैं बेटा दो प्रारूप होते हैं मौखिक प्रतुष्टिकरण के। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया मौखिक प्रतुष्टिकरण होता है तो कैसा होता है, तो आप हो गए वो मौखिक होता है, ठीक है। मौखिक का मतलब होता है बोल के जो करते हैं। यहाँ बोला है कंपनी की वार्षिक धारणाएं, वार्षिक साधारण भाषा में अक्षीय भाषण का संबोधन होता है, तो आप सभी कहेंगे वो होता है बेटा जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ये अंशधारियों, अंशधारियों को, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया अंशधारियों को बिल्कुल राइट होगा, डी राइट होगा। सार्वजनिक प्रस्तुतिकरण का उद्देश्य है, बताइए सार्वजनिक प्रस्तुतिकरण का उद्देश्य क्या होता है, ये होता है तकनीकी ज्ञान देना। ऑप्शन नंबर जिसने ए को लॉक किया परम सत्य आंसर होगा। बेटा नोट्स को आप डाउनलोड कर लेना, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इस पीडीएफ को नोट्स का डाउनलोड कर पाएंगे रिटर्न के लिए और एमसीक्यू क्वेश्चन दोनों के लिए, ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए। पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखिए यहाँ बोला गया है शिकायती पत्र किन कारणों से लिखा जाता है, जो शिकायती पत्र होता है वो किन कारणों से लिखा जाता है, तो शिकायती पत्र की बात करने वाले हैं बेटा, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे क्या रहेगा। तो आप कहेंगे उपरोक्त सभी के कारणों से, आप देख देख रहे हो खराब माल आने पर, माल की गलत मात्रा मिलने पर, ठीक है, नमूने के अनुसार माल ना होने पर, ये सभी क्या है आप शिकायती पत्र लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है समान सूचना बहुत से व्यक्तियों को प्रोत्साहित करने के लिए उपक्रम प्रयोग करता है और एक ही सूचना बहुत से व्यक्तियों को प्रेरित करने हेतु निम्नलिखित में से कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है। तो दसवां क्वेश्चन जो बोला गया है वो बोला गया है ऑप्शन नंबर परिपत्र के लिए, जिसे हम गश्ती पत्र भी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर हम सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है गश्ती पत्र लिखा जाता है, तो गश्ती जो पत्र होता है वो कब लिखा जाता है, उपरोक्त सभी में लिखा जाता है। कहते हैं, कहते हैं नई शाखा खोलने पर गश्ती पत्र लिखेंगे, नवीन उत्पादन विज्ञापन हेतु भी गश्ती पत्र लिखेंगे और किसी साझेदार के अवकाश ग्रहण करने पर भी हम गश्ती पत्र का उपयोग करते हैं, मतलब यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है यहाँ कार्यालय पत्राचार क्या होता है, जो कार्यालयीय पत्राचार होता है उसके बारे में देखो यहाँ बोला गया है निम्नलिखित से कौन कार्यालयीय पत्र के अंतर्गत आता है, तो आप सभी कहेंगे वो होता है बेटा कौन सा आता है, परिपत्र आता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी जिसने भी लॉक किया है ए को बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखिए निम्नलिखित से कौन सा कार्य कार्यालय पत्र नहीं है, तो कौन सा कार्यालय पत्र नहीं है, तो आप कहेंगे वो है निमंत्रण जो पत्र होता है वो कार्यालय पत्र नहीं होता, अधिसूचना, संदेश, प्रेस, ये तो होता है कार्यालय पत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पत्र कार्यालय पत्र की श्रेणी में नहीं आता है, तो वो नहीं आता है बेटा आवेदन पत्र, ठीक है, आवेदन पत्र क्या होता है, एक कार्यालय पत्र के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न से कौन सा कार्यालय कार्यालय समाचार कार्यालय पत्रचार नहीं है, कार्यालय पत्रचार कौन सा नहीं है, तो आप कहेंगे वो है देखो संपादक के नाम पत्र, ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, जब किसी एक अधिकारी द्वारा दूसरे अधिकारी का व्यक्तिगत ध्यान आकर्षित करने हेतु पत्र लिखा जाता है तो वह क्या कहलाता है, तो आप सभी को पता होगा उसे अर्ध सरकारी पत्र बोलते हैं, ठीक है, अर्ध सरकारी पत्र बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, जब किसी गोपनीय विषय पर किसी अधिकारी की राय लेनी हो तो किस पत्र का उपयोग किया जाएगा, तो आप सभी को पता होगा जब किसी गोपनीय किसी अधिकारी से गोपनीय आप उसे शिकायत मतलब मतलब कुछ हेल्प लेनी चाह रहे हो, ठीक है, तो मतलब एक विषय में किसी विषय में आप गोपनीय तरीके से राय लेना चाह रहे हो तो उसमें होगा अर्ध सरकारी पत्र का आप यूज करेंगे। ऑप्शन नंबर हम सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पत्र अनौपचारिक होता है, कौन सा पत्र औपचारिक होता है, तो यहाँ देख सकते हैं कौन सा पत्र औपचारिक होता है, तो आप कहेंगे अर्ध सरकारी जो पत्र होता है, सॉरी शासकीय पत्र जो होता है, अर्ध संस्कारी पत्र जो होता है वो हमारा औपचारिक पत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सरकारी पत्र है, सरकारी पत्र कौन सा है, एक बार देखेंगे सरकारी पत्र कौन सा है। आठवें क्वेश्चन को लॉक करेंगे सभी लोग, हाँ वो तो होता है देखो आठवें क्वेश्चन जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है ज्ञापन, सरकारी पत्र ज्ञापन से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ प्रतिवेदन लेखक के ऊपर एक पॉइंट बनता है और इस पॉइंट से कुछ क्वेश्चन बनते हैं, मैं उन क्वेश्चन को आपको दे रहा हूँ। पहला क्वेश्चन बोला गया है निम्न में प्रतिवेदन है, एक प्रतिवेदन कौन सा है बताइए। आप कहोगे उपरोक्त सभी प्रतिवेदन है, क्यों? क्योंकि योजना प्रतिवेदन भी एक है, सरकारी प्रतिवेदन और शिकायती प्रतिवेदन ये सभी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एक प्रभावशाली आवेदन का प्रमुख भाग लक्षण क्या होता है, एक प्रभावी कैसा प्रभावशाली प्रतिवेदन का प्रमुख लक्षण क्या होता है, तो आप सभी कहेंगे वो होता है बेटा उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है, संक्षिप्तता भी होती है, स्पष्टता और शुद्धता। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा व्यावसायिक रिपोर्ट का गुण नहीं है, तो आपको सभी को होगा वो है औपचारिक, औपचारिकर्ता जो होता है एक व्यावसायिक रिपोर्ट का गुण नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रतिवेदन होता है, तो प्रतिवेदन देखो बोला गया है, यहाँ देखेंगे ध्यान से, प्रतिवेदन होता है, प्रतिवेदन किसमें होता है, तो आप कहेंगे वो लिखित प्रतिवेदन होता है। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है प्रतिवेदन में कुल कितने चरण होते हैं, प्रतिवेदन में सात चरण होते हैं, प्रतिवेदन में सात चरण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है दीर्घ प्रतिवेदन होता है, दीर्घ प्रतिवेदन कैसा होता है, तो आप कहोगे औपचारिक, जो औपचारिक आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, ये एक दीर्घ प्रतिवेदन होता है। तो ये क्वेश्चन थे दो हजार में आने वाले क्वेश्चन। हमने पार्ट वन को यहाँ खत्म कर दिया है, पार्ट टू को भी आप देखना चाहते हैं तो भी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मैं बहुत जल्दी, यदि आप कमेंट करेंगे कि सर पार्ट टू को भी लेकर आइए तो मैं पार्ट टू को भी बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा आपके ऊपर, आपके डिमांड के ऊपर। और यदि आप पार्ट टू नहीं चाहते हैं तो हमसे मिल सकते हैं, आप हमारे नोट्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं। जो नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं वो पार्ट टू और पार्ट वन देखने की जरूरत नहीं है। उन छात्रों को सिंपल तरीके से हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लो, वहां मेरे द्वारा लगाए गए कुछ क्वेश्चन और जो एग्जाम में आ रहे हैं वही क्वेश्चन वहां दे रखे होंगे नोट्स में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना। Thank you for watching, bye bye.